सभी को मेरा हार्दिक नमस्कार। कैसे हैं आप सब? क्लास में एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है और मुझे उम्मीद है हम लोगों ने मानव का विकास और पुरापाषाण काल सारे महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस कर लिए हैं और आज वादे के मुताबिक हम लोग केवल और केवल मध्य पाषाण काल पे चर्चा करने वाले हैं और आज वादे के मुताबिक हम लोग मध्य पाषाण काल पे चर्चा करने वाले हैं। एक प्रश्न हमेशा मध्य पाषाण काल से भी पूछे जाने की परंपरा है। बहुत टेक्निकल और बहुत अच्छे प्रश्न हैं, कुछ रेयर प्रश्न भी पूछे गए हैं इस टॉपिक से। तो मैं क्लास की शुरुआत करूँ, आप सभी लोग जल्दी से क्लास में आइए और कॉपी और पेन लेकर बैठिए। आप चाहें तो इस लेक्चर को शेयर भी कर सकते हैं अपने मित्रों से। क्लास को लाइक कर दीजिए कम से कम, और हम लोग शुरू करते हैं मध्य पाषाण काल। तो हम लोग शुरू करते हैं और मध्य पाषाण काल की शुरुआत उसी परंपरागत प्रश्न से, मध्य पाषाण काल के जनक कौन हैं? एक इंपॉर्टेंट बात मैंने आपसे हमेशा डिस्कस की, पिछले लेक्चर में भी डिस्कस की थी, मध्य पाषाण काल के जनक कौन हैं? तो मध्य पाषाण काल के जनक हैं सी एल कार्लाइल। इस प्रश्न को याद रखने की आवश्यकता है। जैसा कि आपने पढ़ा था, प्रागैतिहासिक काल के जनक रॉबर्ट ब्रुसफुट, भारतीय पुरातत्व के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम। बहुत सारी बातें मैंने करी थी आपसे। पहले यहाँ से देखिए कि मध्य पाषाण काल को आद्य नवपाषाण काल की संज्ञा दी गई है, अर्ली और प्रोटोनियोलिथिक पीरियड, आद्य नवपाषाण काल। आप ऐसे कह सकते हैं पुरा पाषाण काल और नवपाषाण काल के बीच एक संक्रमण का काल है मध्य पाषाण काल। बेसिकली इसलिए भी कि इसी कालखंड से मनुष्य ने आंशिक रूप से पशुपालन और ठहराव की स्थिति को, जैसे कह सकते हैं आंशिक रूप से स्थायी जीवन पद्धति की शुरुआत मध्य पाषाण काल से होती है। स्थायी जीवन पद्धति का बेसिकली प्रारंभ नवपाषाण काल में हुआ, जब मनुष्य ने कृषि करना सीखा। यहाँ पर बात हो रही है मध्य पाषाण काल की। तो मध्य पाषाण काल को आद्य नवपाषाण काल या फिर संक्रमण काल का टाइम पीरियड भी कहा गया है। और मध्य पाषाण काल के जनक कौन है? C L Carlyle. C L Carlyle इसलिए कि उन्होंने अठारह सौ सड़सठ में, समय भी याद रखिएगा, समय आपको याद रखना है, विंध्य क्षेत्र से कुछ लघु पाषाण उपकरण इन्होंने प्राप्त किए थे। तो मध्य पाषाण काल का संबंध लघु पाषाण उपकरणों से है और इस कालखंड के पाषाण उपकरणों को लघु पाषाण उपकरण कहा गया है, माइक्रोलिथिक कहा गया है। वो इसलिए कहा गया है क्योंकि ये छोटे हैं और इनकी लंबाई या इनका साइज एक सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर के आकार का है। लघु पाषाण उपकरण, ध्यान रखिएगा, लघु पाषाण उपकरण, इनका साइज कितना है, एक सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर है। पिछले लेक्चर में आपने एक ध्यान दिया होगा, एक टर्म मैंने पूछा था आपसे, चिरकी नेवासा, याद आ रहा है? अब देखिएगा, आज की जितनी भी बातचीत है हम लोगों की मध्य पाषाण काल में हो रही है और आंध्र प्रदेश में एक स्थल है ज्वालापुरम का सेक्टर नाइन। ये दक्षिण एशिया की प्राचीनतम लघु पाषाण उपकरण फैक्ट्री कहाँ से मिलती है? तो वो है ज्वालापुरम। इस बात को याद रखने की ज़रूरत है, दक्षिण एशिया की प्राचीनतम लघु पाषाण उपकरण फैक्ट्री के साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं? तो वो स्थल है ज्वालापुरम। कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। ये बात याद रखनी चाहिए। और अगर ये कहा जाए कि विश्व के इतिहास में, ये प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा, विश्व के इतिहास में लघु पाषाण उपकरण हमें कहाँ से मिलते हैं, प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो श्रीलंका की फाह्यान गुफा से मिलते हैं। एक बार ये भी पूछा गया है कि ये बताइए फाह्यान गुफा कहाँ स्थित है? श्रीलंका में स्थित है। तो ध्यान रखिएगा, श्रीलंका से फाह्यान गुफा से हमें विश्व में प्राचीनतम लघु पाषाण उपकरणों के साक्ष्य मिले हैं। और एक बड़ी बात यह है कि मध्य पाषाण काल में मनुष्य ने पहली बार लकड़ी की डोंगी और धनुष बाण यानी प्रक्षेपास्त्र बहुत इंपॉर्टेंट है। लकड़ी की डोंगी और धनुष बाण का आविष्कार किस कालखंड की घटना है? मध्य पाषाण काल की घटना है। जैसे वो कहेगा पहिए का आविष्कार, चाक का आविष्कार, आग का आविष्कार नौ पाषाण काल से है। यहाँ पर मध्य पाषाण काल में दो विशेष बातें हैं। पशुपालन भी आरंभ हुआ है, मैं अभी आपको बताऊंगा। तो अभी यहाँ पर यह ध्यान रखिएगा, लकड़ी की डोंगी, अगर ये प्रश्न आ जाए कभी, धनुष बाण और लकड़ी की डोंगी का आविष्कार तो किस कालखंड में है? मध्य पाषाण काल में है। और ध्यान रखिए, आगे देखिए, मध्य पाषाणकालीन मानव मुख्यतः आखेटक ही था। एक बात यहाँ पर यह बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देने की बात यह है, जो पुरा पाषाणकालीन मानव है, पुरा पाषाण काल की अगर मैं बात करूं तो वहां पर भी वो आखेटक है, मुख्यतः आखेटक है और खाना बदोश जीवन है। चलो ठीक है, मध्य पाषाण काल में भी मनुष्य आखेटक ही है, अभी वो कृषि नहीं कर रहा है, लेकिन हाँ उसका बोध इतना विकसित हुआ है मध्य पाषाण काल में कि वो खाद्य संग्राहक हो गया। एक बात, वो चीज़ों को अब कल के लिए बचा लेता है, खाद्य संग्राहक हो गया। और एक बड़ी बात है, पशुपालक हो गया। पशुओं को सर्वप्रथम कब पाला गया? तो मध्य पाषाण काल में पाला गया। तो आखेटक ही है, लेकिन हाँ इस कालखंड में मनुष्य ने पशुपालन करना सीखा। आपसे ये प्रश्न भी आया है कि पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं। मैं अभी डिस्कस करता हूँ। वो स्थल है बागोर और आदमगढ़। बागोर और आदमगढ़ के बारे में हम लोग अलग-अलग डिस्कशन कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये है कि मध्य पाषाण काल में मनुष्य ने पशुपालन करना सीखा है। नव पाषाण काल में वो खाद्य उत्पादक हो गया मनुष्य, ध्यान रखिएगा। तो अगर हम आगे चलें तो हमें दिखता है कि मनुष्य के अस्थि पंजर, मानव कंकाल, ये बड़ी बात है, मानव कंकाल के साक्ष्य। आप ध्यान रखिएगा, मानव जीवाश्म हथनौरा, वयस्क मानव का जीवाश्म हथनौरा से डॉक्टर अरुण सोनकिया को मिला था, मैंने बताया था। मानव शिशु का कपाल जीवाश्म औदय से मिलता है, ये बात भी मैंने आपको बताई थी। अब यहाँ पर ये बात आ रही है कि अस्थि पंजर के प्रमाण, यानी मनुष्य का कंकाल किस कालखंड में मिलता है, तो मनुष्य का कालखंड मध्य पाषाण काल की घटना है। मध्य पाषाण काल के अस्थि पंजर हैं हमारे पास, और वो मिले कहाँ से हैं? ये सराय नाहर राय है और मिर्जापुर का स्थल बगाईखोर एवं लेखैया। याद रखिएगा, मध्य पाषाण काल में ही प्राप्त होते हैं। इससे संकेत मिलता है, क्या संकेत मिलता है कि परंपरागत रूप से शवों को दफनाने की परंपरा, परंपरागत रूप से शवों को दफनाने की जो प्रथा है वो मध्य पाषाण काल में अस्तित्व में आई। ये बात क्लियर हो रहा है, कब्र निर्माण की जो परंपरा है वो कब अस्तित्व में आई? मध्य पाषाण काल में। क्लियर? मुझे ये बताइए, मानव शवों को दफनाने की परंपरा किस मनुष्य ने, किस मानव प्रजाति ने आरंभ की? मानव शवों को दफनाने की परंपरा, आपने मानव का विकास पढ़ लिया है, तो मुझे बताइए कि मानव का विकास संदर्भों में किस मनुष्य ने सर्वप्रथम मानव शवों को दफनाने की परंपरा शुरू की? बताएंगे? सही जवाब है निएंडरथॉल। ध्यान रखिएगा, सही जवाब है निएंडरथॉल। ठीक है, और निएंडरथॉल मानव ने ही आग का सर्वाधिक प्रयोग किया है, ये बात मैंने पहले बताई थी आपको। और अब ये कह रहा है कि ये बताइए मानव कंकाल कहाँ से मिले हैं, तो सराय नाहर राय, बगाईखोर और लेखनिया से। अब ध्यान दीजिएगा, वही बात जो मैंने आपसे अभी डिस्कस की है आपके सामने है, पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि यह महत्वपूर्ण है कि मानव जीवाश्म सर्वप्रथम, मानव जीवाश्मों की बात हो रही है। निम्न पुरापाषाण काल में औदय तमिलनाडु में है तथा से शिशु कपाल का जीवाश्म मिला है। और मैंने अभी आपको बताया हथनौरा से वयस्क मादा मानव का कपाल जीवाश्म प्राप्त होता है। ये तीन चार प्रश्न हमेशा repeat and repeat and repeat पूछे जाने की परंपरा है, इस पर विशेष ध्यान रखिएगा। और अब आपका अगला प्रश्न है कि ये बताइए मध्य पाषाण काल के प्राचीनतम ज्ञात स्थल कौन-कौन से हैं? मध्य पाषाण काल के प्राचीनतम ज्ञात स्थल कौन-कौन से हैं? तो ये है उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में स्थित स्थल सराय नाहर राय एवं महदहा। भारत के सर्वप्राचीन ज्ञात मध्य पाषाणकालीन स्थल हैं। मुझे उम्मीद है आप इसे बहुत अच्छे से देख और समझ पा रहे होंगे। ध्यान देने की ज़रूरत है, हमें सर्वप्रथम यहाँ से स्तंभ गर्त मिले हैं। स्तंभ माने खंभे, लकड़ी के खंभे बनाए गए होंगे, गर्त माने गड्ढे। स्तंभ गर्त प्राप्त होते हैं, अर्थात जमीन में बनाए गए ऐसे गड्ढे जिसमें काष्ठ स्तंभ गाड़े गए होंगे। काष्ठ स्तंभ का मतलब लकड़ी के खंभे गाड़े गए होंगे और घास फूस इत्यादि से झोपड़ियां बनाई गई होंगी। भाई झोपड़ियां बनानी होंगी तो आपको कुछ एक क्रम में कम से कम चार स्तंभ तो गाड़ने ही पड़ेंगे और वहाँ पर फिर घास फूस जैसे भी आप झोपड़ियाँ बनाएं। तो यहाँ से हमारे पास स्तंभ गर्त हैं। और एक प्रश्न मैंने आपसे अभी पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था कि झोपड़ी का प्राचीनतम प्रमाण पैसरा, याद आ रहा है? पैसरा नहीं याद आया, लेकिन ध्यान रखिएगा अभी वो बातें आएंगी आगे, एक बार मैंने डिस्कस की हैं। यहाँ पर पहले देखिए कि हमारे पास सराय नाहर राय और महदहा से स्तंभ गर्त मिलते हैं, जहाँ से ऐसे साक्ष्य हैं हमारे पास कि मनुष्य ने झोपड़ियाँ बनाई होंगी। और इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि मनुष्य ने आंशिक रूप से, ध्यान रखिएगा इस शब्द पर विशेष जोर देने की आवश्यकता है, आंशिक रूप से स्थायी जीवन पद्धति की संकल्पना इसी कालखंड में विकसित हुई। आंशिक रूप से, झोपड़ियां कृत्रिम आवास बनने की संकल्पना मध्य पाषाण काल में आई है। मनुष्य ने पशुपालन की शुरुआत की है और थोड़े से परंपरागत रूप से वो शायद अब एक स्थल पर रुकने लगा है, कुछ लोग ऐसा। लेकिन ध्यान रखिएगा, अभी किसी भी दशा में स्थायी जीवन की परंपरागत विशेषता नहीं है, वो नवपाषाण काल में है। ये कॉन्सेप्ट किस काल में आया? झोपड़ियों का साक्ष्य मध्य पाषाण काल में, झोपड़ियों को बनाने की संरचना हमारे पास किस कालखंड से है, तो वो है आपके पास सराय नाहर राय और महदहा। ये बात क्लियर हो गई होगी। और अगर हम आगे बढ़ें तो ये बात जो मैंने आपसे अभी डिस्कस की कि हमारे पास झोपड़ियों का प्राचीनतम साक्ष्य किस कालखंड से है और कहाँ से है, ये अपवाद स्वरूप ये हमारे पास डिटेल है और मैंने आपसे अभी चर्चा की और पिछले लेक्चर में भी मैंने आपसे चर्चा की है, और वो है पैसरा, बिहार, मुंगेर जिला। ठीक है, ये प्राचीनतम झोपड़ियों के साक्ष्य हैं, निम्न पुरापाषाण काल से हैं। ये अपवाद है और अभी हमारे लिए शोध का विषय है, ये बहुत जरूरी बात है। कहता है झोपड़ियों के प्राचीनतम प्रमाण निम्न पुरापाषाण काल में एक ऐसा एविडेंस है केवल जिसके आधार पर हम कह सकते हैं, वो मुंगेर पैसरा बिहार में। और बेसिकली झोपड़ियों के लिए जो स्तंभ गर्त हैं वो कहाँ से हैं? मध्य पाषाण काल में है, सराय नाहर राय है और महदहा है। फिर आप ध्यान दीजिएगा, अभी मैंने आपसे डिस्कस किया कि पशुपालन की संकल्पना किस कालखंड में आई। पशुपालन की संकल्पना मध्य पाषाण काल में जन्मी और दो प्राचीनतम स्थल जो हमारे पास हैं मध्य पाषाण काल से पशुपालन के संदर्भ में जुड़े हुए, वो है एक आदमगढ़, ध्यान रखिएगा आदमगढ़, और दूसरा है बागोर। पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य हमें यहीं से मिलता है। क्लियर कट बात है। आदमगढ़ कहाँ है? मध्य प्रदेश होशंगाबाद में है। बागोर कहाँ है? राजस्थान भीलवाड़ा में है। और ये पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य यहाँ से है, बागोर एवं आदमगढ़ से है। और यहाँ से हमें कुछ ऐसे एविडेंस मिलते हैं कि मनुष्य ने लगभग 6000 ईसा पूर्व के आसपास बकरियां, भेड़ इत्यादि का पशुपालन किया होगा। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि मनुष्य के द्वारा पाला गया पहला पशु कौन सा है, तब जवाब हो जाएगा कुत्ता।
ठीक है ना? पहला पशु जो मनुष्य ने पाला, पहला पशु तो वो था कुत्ता। कुत्ता मनुष्य के लिए इसलिए भी सहायक था क्योंकि वो शिकार में हेल्प करता था। आपको ध्यान रखना चाहिए, ये बागोर और आदमगढ़ 6000 ईसा पूर्व के आसपास हमें यहाँ से भेड़ और बकरियाँ पाले जाने के साक्ष्य मिलते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आप इसका नोट्स भी बना सकते हैं। इतने बढ़िया ढंग से मैंने चीज़ों को एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज कर दिया है कि अब आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। जैसा कि मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि आपकी एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ चल रही है। इन सारे डाउट्स को जब आप प्रश्न के माध्यम से हैंडल करते हैं तो आपकी जो बौद्धिकता का स्तर है वो काफ़ी सुधरता है। मैं चाहता हूँ कि परीक्षा में आते हुए प्रश्न गलत ना हो। मैं कह चुका हूँ और कई कई बार मैंने आपको रिमाइंड कराया है, इस टेस्ट सीरीज़ में आगे अभी लगभग मैं 100 पेपर और हल करवाऊंगा। एक प्रश्न पत्र में 125 प्रश्न होते हैं जो बराबर इतिहास के तीनों खंडों में विभाजित होते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज़ में जुड़ना चाहें, वैसे मुझे लगता है जुड़ना चाहिए आपको, तो जुड़ सकते हैं और पेपर आपको पहले पीडीएफ के रूप में उपलब्ध करा दिया जाता है और फिर उसको हम लोग एक लाइव क्लास में हल कर लेते हैं। ज़्यादा जानकारी आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों से प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल आइए हम लोग लौटते हैं आज की पुनः क्लास में। तो अब क्या है, पशुपालन की बात हो रही है। तो जब पशुपालन की बात हो रही है तो ये क्या संकेत दिखता है? हम अनुमान लगा सकते हैं कि मनुष्य ने आंशिक रूप से, आंशिक रूप से स्थिर जीवन पद्धति को अपना लिया था। शुरुआत है, वो सेटलमेंट की शुरुआत है। लेकिन अगर ये कहता है कि स्थायी जीवन पद्धति का संबंध है तो वो नौ पाषाण काल से है। वो कह रहा है ये संकल्पना किस कालखंड में जन्मी होगी, तो मध्य पाषाण काल में है। ठीक है ना, क्लियर हो रहा है। और मैंने अभी आपको बताया कि पहला पशु जो पालतू बनाया गया वो कुत्ता है, बताने की जरूरत नहीं है। और आगे चलते हैं, आगे कुछ महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ऐसे स्थल जो मध्य पाषाण काल से संबंधित हैं, ऐसे स्थल जो मध्य पाषाण काल से संबंधित हैं। और उसमें पहला स्थल आप देख पा रहे हैं बागोर है। कहाँ है? अभी आपको बताया था, राजस्थान में है, भीलवाड़ा जिले में है। बनास की सहायक नदी कोठारी के तट पर है।
क्लियर? ये जरूर याद रखिए, कम से कम राजस्थान में, भीलवाड़ा में, कोठारी नदी के तट पर। बागोर का उत्खनन और सर्वेक्षण किन्होंने किया? तो प्रोफेसर वी एन मिश्रा का नाम याद रखिएगा, बहुत आवश्यक है। और उससे भी बड़ी बात यह है, अभी मैंने बताया जैसा कि एक तो सर्वाधिक विस्तृत आवासीय स्थल है बागोर, अपने कालखंड का, मध्य पाषाण काल का सर्वाधिक विस्तृत आवासीय स्थल है और पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य, मैंने अभी इसके पहले भी आपको बताया, वो कहता है कहाँ से मिलता है, तो एक स्थल है बागोर और दूसरा स्थल है आदमगढ़, ठीक है। और अब ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्नों के पूछे जाने की बहुत सारी संभावना है। एक तो ये कह रहा है मध्य पाषाण काल में हमारे पास कसाई खाना, मध्य पाषाण काल में कसाई खाना अथवा बूचड़ खाना अथवा स्लॉटर हाउस अथवा वध स्थल, इतनी सारी बातें हैं, एक ही मतलब है सारी बातों का। कहां से मिला है? इस कसाई खाने से जुड़े हुए बहुत सारे तथ्य मैं आपको एक जगह कलेक्शन करके दे दे रहा हूं। तो बागोर से हमें कसाई खाने का साक्ष्य मिलता है और ऐसे ही प्रतापगढ़ में स्थित प्राचीनतम मध्य पाषाणकालीन स्थल महदहा से भी हमें बूचड़ खाने के साक्ष्य मिले हैं। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए, मध्य पाषाण काल में पशुपालन के लिए बागोर और आदमगढ़ है, बागोर और आदमगढ़ पशुपालन के लिए, बागोर और महदहा बूचड़ खाने के लिए, बागोर और महदहा बूचड़ खाने के लिए है। गलती नहीं होनी चाहिए। और फिर ध्यान रखिएगा, अगर मैं बात करूं नवपाषाणकालीन स्थल, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, रिमार्क करके ये नोट डाउन करने की बात है। दक्षिण भारत में नवपाषाणकालीन स्थल बुदिहाल है एक, बहुत जरूरी है। ये सारे प्रश्न नेट में पूछे गए हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर में पूछे गए हैं और मैंने अलग-अलग जगहों से इन प्रश्नों को बहुत प्रमाणिक तौर पे कलेक्शन में लिया है। PGT में हो सकता है, क्या पता यहाँ से एक आध प्रश्न आ जाए। तो अगर कहता है मध्य पाषाण काल में आपके पास कहाँ से हैं, तो मध्य पाषाण काल में बागोर और महदहा से बूचड़ खाने का साक्ष्य है और नव पाषाण काल में ये बुदिहाल है और यहाँ से बूचड़ खाने का साक्ष्य है।
एक बात इंपॉर्टेंट है नवपाषाण काल, और एक बात ये कह रहा है कि कम्युनिटी फेस्टिंग, सामूहिक या सामुदायिक भोज उत्सव, जहां पे बहुत सारे लोगों के लिए एक खाना बना होगा, बहुत सारे लोगों ने खाना खाया होगा, साथ में बैठे होंगे, तो ऐसे साक्ष्य हमारे पास कहाँ से हैं? तो ये स्थल है बुदिहाल। क्लियर हुआ? नवपाषाण काल में हमारे पास बूचड़खाना कहाँ से है? तो वो स्थल है दक्षिण भारत का बुदिहाल। मध्य पाषाण काल में बूचड़खाना कहाँ से है? तो वो है बागोर और महदहा। और ताम्र पाषाण काल में बूचड़खाना कहाँ से है? ताम्र पाषाण काल में, ये रिमार्क करके सारी बातें हैं, ताम्र पाषाण काल में बूचड़खाने का साक्ष्य हमें दैमाबाद से मिलता है। ताम्र पाषाण काल में हमें, ध्यान रखिएगा, बूचड़खाने का साक्ष्य हमारे पास कहाँ से है? तो सही जवाब है दैमाबाद। और दैमाबाद हमारे लिए हड़प्पा सभ्यता का दक्षिणतम स्थल भी है। गोदावरी की सहायक नदी प्रवरा के किनारे स्थित है। तो ये बूचड़खाने के वध स्थल के स्लॉटर हाउस के साक्ष्य हो गए। अब आपको आगे ये देखना है, एक बड़ी बात यहाँ पे और जोड़ दी है मैंने, नवपाषाणकालीन स्थल महगड़ा। थोड़ा ध्यान दीजिएगा स्थलों पे और उसके कालखंड पे, याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक विशालतम पशुबाड़ा मिला है, विशालतम पशुबाड़ा जो सामूहिक पशुपालन के संकेत देता है। सामूहिक पशुपालन का संकेत हमारे पास कहाँ से है? तो वो स्थल है उत्तर प्रदेश में प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित स्थल महगड़ा। क्लियर हो रही है बातें? मुझे उम्मीद है मेरी स्पीड बहुत तेज़ नहीं है, कंट्रोल आपके हाथ में है। बाद में जब आप क्लास को देखिएगा आराम से बैठकर तो कई बार देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, चीज़ों को नोट्स ज़रूर बना लीजिए। और मेरी टेस्ट सीरीज़ में अगर आप अपनी इच्छा से आना चाहें तो आ सकते हैं, और ये सारे डाउट्स बहुत करीबी क्लैरिफिकेशंस आपको टेस्ट सीरीज़ में भी मिलते रहेंगे। आदमगढ़ के बारे में मैंने आपको बता ही दिया अभी, पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य, तो आदमगढ़ और प्लस बागोर हो गया। क्लियर कट, याद रखिएगा इसे, गलती नहीं होनी चाहिए। और अब संबंध है गुफा चित्रकारी की बात हो रही है। मैंने आपको बताया था गुफा चित्रकारी का जो प्रारंभ है भीमबेटका में उच्च पुरापाषाण काल से है, उच्च पुरापाषाण काल से है, लेकिन वहां पे सर्वाधिक चित्र मध्य पाषाण काल के हैं। ये बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि अंततः भारत की मध्य पाषाणकालीन संस्कृति के साथ गुफा चित्रकारी की कला भी जोड़ी जाती है। बिल्कुल ठीक बात है।
भीमबेटका की गुफाओं की दीवारों पर बहुत सारे चित्र बने हुए हैं। इस काल के शैलाश्रयों में या गुफाओं में, शैल आश्रय पत्थर की गुफाओं में कुछ हमारे पास प्रागैतिहासिक चित्र मिलते हैं। और उसमें एक प्रश्न ऐसे भी आया था कि इसमें क्या-क्या गतिविधियां अंकित हैं, आखेट यानी शिकार की, युद्ध की और नृत्य की गतिविधियां अंकित हैं। याद रहेगा। और हमेशा ये प्रश्न है कि गैंडे के शिकार का दृश्य कहाँ है। ध्यान रखिएगा, गैंडे के शिकार का दृश्य कहाँ है, किस गुफा की दीवार पे अंकित है? तो ये आदमगढ़ की एक गुफा में अंकित है। गैंडे के शिकार का दृश्य आदमगढ़ से है। गैंडे का शिकार आदमगढ़ की गुफा में है। और भीमबेटका से एक इंपॉर्टेंट बात है, नोट कर लीजिएगा। बताइए किसका शिकार है भीमबेटका की गुफाओं में? प्रसिद्ध प्रश्न है ये। भीमबेटका की गुफाओं में वन वृषभ के शिकार का दृश्य अंकित है। वन वृषभ के शिकार का दृश्य, ठीक है। गैंडे का शिकार आदमगढ़, वन वृषभ का शिकार भीमबेटका। इन दो चीजों को क्लियर रखिएगा। सारे डाउट्स एक ही साथ आपके क्लियर हो रहे हैं। और अब बात आ गई है भीमबेटका की। भीमबेटका को बहुत अच्छे से याद रखिएगा। भीमबेटका हमारे लिए इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है, ऐसा कहते हैं कि शायद ये भीम पांडव जो थे उसमें एक भीम थे महानतम गदाधारी, तो उनका ये ड्राइंग रूम था, भीम की बैठक थी, ऐसा लगता है। तो भीम जहां बैठक करते थे वो शब्द ऐसे ही निकला है कि भीम बैठका, भीम बैठका हो गया वो। फिलहाल भीमबेटका की खोज किसने की? वी एस वावणकर सर ने की है। पाषाण कला के पितामह हैं। मैंने आपको पहले लेक्चर में ही बताया था। जिन छात्र छात्राओं ने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं वो प्लीज़ पिछले लेक्चर्स को ज़रूर देख लें। भारत में पाषाण कला के पितामह, grandfather of stone art V S Wavankar sir हैं। क्लियर हो रहा है, ध्यान रखिएगा। और भीमबेटका की पहचान अभी आपको मैंने बता ही दिया।
गुहा चित्रकारी के लिए है। और अब बात है गुहा चित्रों का निर्माण किस कालखंड में शुरू हुआ। तो गुहा जो चित्र हैं उनकी शुरुआत उच्च पुरापाषाण काल में हो रही है, ठीक है, लेकिन सर्वाधिक संख्या में चित्र किस कालखंड से हैं? मध्य पाषाण काल के हैं, है ना। शुरुआत उच्च पुरापाषाण काल से है चित्रों के बनाने की। सर्वाधिक संख्या में चित्र मध्य पाषाण काल में बने हैं और भीमबेटका उच्च पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और फिर आगे नव पाषाण काल, तीनों कालखंडों से संबंधित है। और अब आपके पास अगला स्थल है लघनाज। कहाँ पे है? गुजरात में है। किस जिले में है? मेहसाणा जिले में है। और यहाँ से एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रश्न जो आया है कि चौदह मानव कंकाल पैर मोड़कर दफनाए गए हैं, दाहिनी ओर करवट लिए हुए दफनाए गए हैं। बस केवल एक प्रश्न यहाँ से रखिएगा। लघनाज से विशिष्ट उपलब्धि है चौदह मानव कंकाल जिनके पैर मोड़कर दाहिनी तरफ करवट लिए हुए उन्हें दफनाया गया है और मुड़ी हुई अवस्था में समाधियां, मानव कंकाल की समाधियां लघनाज की अपनी एक विशिष्टता है। तो ये कह रहा है कि चौदह मानव कंकाल कहाँ से मिलते हैं? तो आपके लिए जवाब है लघनाज से मिलते हैं, मुड़ी हुई दशा में दफनाए गए हैं। और अब अगला स्थल है आपके लिए चोपानी मांडो, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी एक दो प्रश्न आए हैं। बेलन नदी घाटी, मेजा तहसील, इलाहाबाद, प्रयागराज, ठीक है। लोकेशन उसकी, उत्खननकर्ता और सर्वेक्षणकर्ता इलाहाबाद विश्वविद्यालय के professor doctor G R Sharma. एक अच्छा प्रश्न ये है कि हस्तनिर्मित मृदभांड, थोड़ा ध्यान रखिएगा, दो प्रश्न बहुत जरूरी हैं। एक पूछा गया है वन्य चावल के प्रमाण हमें किस कालखंड से मिलते हैं। एक ऐसा प्रमाण जंगली चावल का प्रमाण जो खुद उगा, और हस्त निर्मित मृदभांड हमें कहाँ से उपलब्ध होते हैं? तो ध्यान रखिएगा, मृदभांड हमारे पास मध्य पाषाण काल के भी हैं, हस्त निर्मित मृदभांड हैं। लेकिन अगर आपसे ये कहता है चाक पर बने मृदभांड किस कालखंड में जन्मे, तो चाक पर बने मृदभांड नव पाषाण काल में। क्यों? क्योंकि चाक का आविष्कार नौ पाषाण काल में। नौ पाषाण काल पे हम लोग अभी एक बड़ा लेक्चर लेने वाले हैं। फिलहाल अभी आप यहां पर ध्यान रखिएगा, चोपानी मांडो से हमें झोपड़ियों के साथ साथ विशेष तौर पर विश्व के प्राचीनतम हस्तनिर्मित मृदभांड प्राप्त होते हैं। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। और वन्य चावल का प्राचीनतम प्रमाण, वन्य चावल का मतलब एक ऐसा चावल जो जंगली चावल है, जो अपने आप उगा, जिसको उगाया नहीं गया। अभी आपको लौरा देवा, कोलडेवा में बहुत सारी बातें डिस्कस करूंगा। तो ये वन्य चावल का प्रमाण, प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से है? वो चोपानी मांडो से है। वो कहते हैं, ये बताइए चावल को उगाए जाने का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से है? तो वर्तमान संदर्भों में यह स्थल लहुरा देवा हो गया है। लहुरा देवा पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। अभी देखिएगा, चोपानी मांडो की एक विशिष्ट विशिष्टता यह है कि चोपानी मांडो को पुरापाषाण काल तथा मध्य पाषाण काल के बीच का संक्रमण काल की अवस्था का प्रतीक माना गया है। पुरापाषाण काल और मध्य पाषाण काल के बीच की संक्रमणकालीन अवस्था का प्रतीक माना गया है। क्यों? क्योंकि आखेट संग्राहक से, आखेट शिकार संग्राहक खाद्य पदार्थों को इकट्ठा करना, आखेट संग्राहक और प्रारंभिक कृषि अवस्था में संक्रमण का यह प्रतिनिधि स्थल है। It is Chopani Mando. मुझे उम्मीद है बहुत सारी बातें आपकी क्लियर हो रही होंगी। एक बार मुझे रिप्लाई कर दीजिए तो मुझे लगेगा कि संतोषजनक ढंग से आप पढ़ रहे हैं और चीज़ों को समझ रहे हैं। मुझे बताइए, समझ रहे हैं, चीज़ों को याद कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, मुझे ये बताइए। और हमेशा की तरह जैसा कि मैं आपको बताता रहा हूँ, अगले स्थल सराय नाहर राय को डिस्कस करूँ उसके पहले हमेशा की तरह मैं एक बुकलेट के बारे में चर्चा करता रहा हूँ। एक तो आपकी टेस्ट सीरीज चल चली रही है और ये दूसरी आपकी ये बुकलेट है एंशिएंट मेडवल मॉडर्न की 250 पन्ने की ये बुकलेट मैंने तैयार की है, जिसमें केवल परीक्षोपयोगी अध्ययन सामग्री को बहुत लगनशीलता और बहुत तन्मयता से मुश्किल जो प्रश्न हैं उनको आसान बना के डिस्कस किया गया है। यदि आप चाहें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों से संपर्क करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, इस बुकलेट को आप मंगा सकते हैं। बाकी हम लोग अपने लेक्चर की तरफ आते हैं और हमारा अगला स्थल है सराय नाहर राय। ध्यान रखिएगा, सराय नाहर राय प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में है।
ठीक है, और ये कह रहा है कि इलाहाबाद की मध्य गंगा घाटी में स्थित प्रतापगढ़ जिले में सराय नाहर राय और महदहा दमदमा प्रमुख मध्य पाषाणकालीन स्थल हैं। प्रतापगढ़ में ये तीन स्थल आपको दिखाई पड़ रहे हैं, सराय नाहर राय है, महदहा है और दमदमा है। ये तीन स्थल हमारे पास प्रतापगढ़ में हैं। और ये मैंने शुरुआती दौर में ही आपको बताया था कि सराय नाहर राय और महदहा हमारे पास ये प्राचीनतम मध्य पाषाणकालीन स्थल हैं। अगर वो प्राचीनतम मध्य पाषाणकालीन स्थल पूछता है तो जवाब है सराय नाहर राय और महदहा। ठीक है, और फिर ध्यान दीजिएगा, अभी आपने थोड़ी देर पहले भी पढ़ा है कि सराय नाहर राय से हमें सर्वप्रथम मध्य पाषाण काल के मानव अस्थि पंजर के साक्ष्य मिलते हैं, मनुष्य के कंकाल, सराय नाहर राय। क्लियर हो रहा है? और एक बात यह है कि एक विशेष कब्र हमें मिली है सराय नाहर राय से, जिसमें एक साथ चार कंकाल दफनाए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है। यूपीएससी ने एक बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न को पूछा है और एक बार ये भी पूछा है कि एक ऐसा स्थल है जहां से एक कब्र में तीन मानव शवों को दफनाने के साक्ष्य मिले हैं। मुझे बताएंगे वो कौन सा स्थल है? बता पाएंगे? और वो स्थल है दमदमा। फिलहाल अभी दमदमा पे हम लोग आगे बात करते हैं। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, सराय नाहर राय से एक ऐसी विशिष्ट कब्र मिली है जिससे हमें एक ही कब्र में चार कंकालों को दफनाए जाने का, चार शवों को दफनाए जाने का साक्ष्य मिलता है। और अगला स्थल है महदहा। ध्यान रखिएगा, दमदमा में अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, आप नोट कर लीजिए। तीन मानव कंकाल, तीन मानव कंकाल कहाँ से मिले हैं? वो दमदमा से हैं। अभी हम लोग दमदमा को आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। महदहा देखिए आ रहा है, युगल सवा शवाधान है, दो युगल शवाधान है। इसका मतलब यह है कि ऐसी कब्रें जिसमें एक साथ दो मानव शवों को रखा गया है, एक साथ दो शवों को। युगल समाधियां कहां से मिली हैं? तो युगल समाधियां महदहा से मिली हैं। हड़प्पा सभ्यता में कहां से मिली हैं युगल समाधियां?
लोथल और कालीबंगा से मिली हैं। एक ही कब्र में दो शव। मध्य पाषाण काल में तीन शवों को दफनाया गया है, दमदमा। मध्य पाषाण काल में एक ही कब्र में चार शवों को दफनाया गया है, सराय नाहर राय। क्लियर हो रहा है? तो अब यहाँ पर यह ध्यान देना, युगल समाधियां हमारे पास मध्य पाषाण काल में दो स्थल हैं, दमदमा और मैदहा। दिक्कत नहीं आ रही है ना? कर रहे हैं। युगल समाधियां दमदमा और मैदहा दो स्थल से मिलती हैं। दमदमा से एक ऐसी कब्र मिली है जिसमें तीन मानव कंकाल मिले हैं। और अभी मैंने आपसे थोड़ी देर पहले ये डिस्कशन किया था कि मध्य पाषाण काल में बागोर और महदहा, बागोर का नाम मैंने पहले लिया है, महदहा को वहां भी डिस्कस किया है, बूचड़ खाने अथवा वध स्थल का साक्ष्य मिलता है। मध्य पाषाण काल में बूचड़ खाने का साक्ष्य बागोर और मैदहा से मिलता है, ठीक है। और अब हम लोग आ गए हैं दमदमा पे। दमदमा विशिष्ट स्थल है, ये तीन मानव कंकाल अभी चर्चा हुई। ये ऐसा भी आ सकता है प्रश्न, त्रिमानव समाधि के साक्ष्य कहां से मिले हैं, तो दमदमा से मिले हैं। मुझे उम्मीद है ये सारी बातें क्लियर हो रही होंगी। आपने अभी पढ़ा मेरे साथ वन्य चावल का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से है, चौपानी मांडो से है। और आज के संदर्भों में चावल की खेती का प्राचीनतम प्रमाण, चावल की कृषि का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से मिला है? चावल की कृषि का प्राचीनतम प्रमाण अब लहुरा देवा से मिलता है। ये लगभग 8500 ईसा पूर्व के आसपास का है। अभी ये नवीनतम खोज है और पिछले पाँच से छः वर्षों में ये प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है। अभी तक आप ये पढ़ते थे कोल्डेवा है, ठीक है ना, तो ध्यान रखिएगा कोल्डेवा का जो चावल का प्रमाण है वो लगभग 6500 ईसा पूर्व के आसपास का है। अब नया स्थल लहुरा देवा हो गया है। विकल्प में लहुरा देवा और कोल्डेवा दोनों दिए हों तो भी आप लहुरा देवा ही चुनिएगा, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लहुरा देवा विकल्प में ना हो तब आप कोल्डेवा को चुन सकते हैं, तब आप कोल्डेवा को चुन सकते हैं। तो अब आपके पास चावल के लिए मैंने तीन स्थल डिस्कस कर दिए, ध्यान रखिएगा।
चावल के लिए मैंने आपसे तीन स्थल डिस्कस कर दिए, वन्य चावल चोपानी मांडो, कृषिजन्य चावल लौरा देवा और कोलडेहवा। जो बात मैंने आपसे डिस्कस करी वो सामान्य तौर पे दिखाई पड़ रहा है। नवीनतम शोधों में यह बात संज्ञान में आई है कि विश्व में चावल की खेती का प्राचीनतम प्रमाण हमारे पास कहाँ से मिलता है? लहुरा देवा से मिलता है। ये स्थल है कहाँ? संत कबीर नगर में है और जो लगभग 8000 ईसा पूर्व के आसपास का है। अब ध्यान दो, खेती का प्राचीनतम प्रमाण चावल, तो कृषि का प्राचीनतम प्रमाण भी लहुरा देवा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी तक आप जो देख रहे थे कृषि का प्राचीनतम प्रमाण आप पढ़ते थे मेहरगढ़ है, और मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ में जो हमारे पास कृषि के साक्ष्य हैं वो लगभग 7500 ईसा पूर्व के आसपास के हैं। यहाँ से हमें गेहूं, जौ और कपास उगाए जाने के साक्ष्य मिलते हैं। मेहरगढ़ से हमारे पास गेहूं, जौ और कपास को उगाए जाने के साक्ष्य हैं और वो हैं 7500 ईसा पूर्व के आसपास। लेकिन जो हमारे पास लौरा देवा का जो एविडेंस है चावल का वो है 8500 ईसा पूर्व के आसपास। तो अब लौरा देवा चावल की खेती का भी प्राचीनतम प्रमाण है और कृषि का भी प्राचीनतम प्रमाण है। अगर कृषि के प्राचीनतम प्रमाण के लिए लौरा देवा और मेहरगढ़ दोनों स्थल विकल्प में हैं तो आप चुनेंगे लहुरा देवा को, ठीक है ना। अब मुझे उम्मीद है आपके ये सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। मध्य पाषाण काल से जितने महत्वपूर्ण प्रश्न आए हैं मैंने डिस्कस किए हैं। इसके बावजूद भी अगर कोई प्रश्न छूट गया हो या फिर आपको लगता है आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सएप करके मुझे भेज सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, क्लास में उसको शामिल करूंगा। और आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। अगले लेक्चर में हम लोग नव पाषाण काल को लेकर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद और नमस्कार।